Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करने वाले हैं PGT एग्जामिनेशन जो अभी आने वाले हैं, D triple S B, H TET and M P TET के एग्जाम्स बहुत ही रिसेंट आप ले आपके सामने आने वाले हैं। तो यहाँ पर सीखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो इसके ऑलरेडी एग्जाम में आए जा चुके हैं और देखेंगे कुछ वंडरफुल इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट। तो चलिए आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। ओके, देखिए सबसे पहला सवाल आपके सामने जो है उसमें कह रहा है let f be a function such that f x plus y equal to f x plus f y, okay, and for all x and y. और यहाँ पर कहा गया है कि f of x equals to two x square plus three x multiply by g x. थोड़ा इसको आसानी, अ, सावधानी के साथ लिख लीजिए। एफ एक्स इक्वल टू है कितना, two x square plus three x और मल्टीप्लाई बाई कितना है यहाँ पे जी ऑफ एक्स है। For all x where g x is continuous and g of zero equal to three, तो आपको एफ डैश एक्स की वैल्यू फाइंड करनी। देखिए आपको, आपको क्या निकालना है यहाँ पर, मेनली एफ डैश एक्स निकालना है। तो एफ डैश एक्स निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, फर्स्ट प्रिंसिपल का फॉर्मूला आपको लिखना चाहिए यहाँ पे एफ डैश एक्स का। F dash x equal to limit x tends to zero, h tends to zero, f of x plus h minus f x upon कितना होता है h. So f dash x equal to limit h tends to zero, f of x plus h को आप लिख सकते हैं क्या, ये देखिए यहाँ पर फॉर्मूला है अपने पास f of x plus y equals to, आप इसको सेपरेट लिख सकते हैं f x plus f y. तो यहाँ पर हम f of x plus h को लिखेंगे f x plus f h and minus of f x. F x से एफ एक्स क्या हो गया कैंसिल, केवल मेरे पास क्या बन गया एफ एच। और अब आपके पास देखिए एफ एक्स दिया है two x square plus three x into g x, तो एफ एच मेरे पास क्या बनेगा two h square plus three h upon में एच मल्टीप्लाई बाई कितना हो जाएगा जी एच। ओके, सो यहाँ पर इसको सॉल्व कर दीजिए, एच कॉमन लेके कैंसिल कर देंगे और ये बन जाएगा इतना। और जी हमें क्या वैल्यू चाहिए, एफ डैश एक्स की वैल्यू चाहिए है, और जी ऑफ जीरो हमको कितना दिया है, थ्री दिया है। तो हम यहाँ पर जो है एच की वैल्यू यदि जीरो डालते हैं तो three times of g of zero, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास क्या चल रहा है एफ डैश एक्स, और एच टेंस टू जीरो की लिमिट पुट करने पर थ्री बाहर आ जाएगा because two into zero, zero plus three three and three multiply by g zero is equal to three into three equals to कितना आ गया नाइन। सो इस तरीके से इसका आंसर होगा अपने पास में option A nine. Done. Okay, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगले क्वेश्चन में आपने यहाँ पे पूछा गया है कि इस एक्सपेंशन की वैल्यू क्या होगी, इस एक्सपेंशन को कितने तरीके से आप लिख सकते हैं। ओके, तो अगर हमारे पास यदि ऑप्शंस में रख के देखते हैं तो मैं 45 पर रख के देखता हूँ तो ये क्या है, सेटिस्फाई नहीं करेगा, मतलब अनडिफाइन हो जाएगा, इसलिए मैं यहाँ पे मैं इसको 45 रख करके करने में मेरे को सही नहीं लग रहा है। तो चलिए इसको सॉल्व करने का एक सिंपल तरीका, हालांकि ये टेंथ क्लास का क्वेश्चन है सीबीएसई बुक का, एनसीईआरटी का, तो इसको करने का एक और मैं सबको सिंपल तरीका बताऊंगा। Tan A upon one minus cot A plus cot A upon one minus tan A है, तो आप क्या करिए टेन ए का मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दीजिए, तो टेन स्क्वायर ए और ये हो जाएगा कितना टेन ए माइनस वन और ये हो जाएगा कितना कॉट कॉट स्क्वायर कॉट से टेन ए कैंसिल हो जाएगा और आपके पास कितना हो जाएगा tan A into one minus tan A. Okay, अब आप एक काम करिए, यहाँ से इसका एलसीएम ले लेंगे tan cube A minus one upon tan A into one minus tan A. अब यहाँ पे इसको A cube minus B cube के फॉर्मूले से आप सॉल्व कर देंगे, टेन ए माइनस वन से tan A minus one cancel हो जाएगा, तो tan square A plus one और प्लस टेन ए, कौन सा फॉर्मूला लग गया यहाँ पे, यहाँ पर A cube minus B cube का आइडेंटिटी लगा दीजिए और इसके बाद आप जो है ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा आपके पास वन प्लस टेन ए और प्लस कितना कॉट ए, तो ये सॉल्व होकर आ जाएगा one plus sec A into tan, इसको सिंपल सॉल्व कर लीजिए तो इसका आंसर कितना आ जाएगा one plus sec A into यहाँ पे कितना आएगा, देखिए टेन ए कॉट ए है, थोड़ा सा मैं इसको सॉल्व कर देता हूँ, मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम लग रही है यहाँ पे, तो इसको मैं सॉल्व कर दूँ, देखिए इसका आंसर कितना आएगा, देखिए कैसे सॉल्व होगा ये, वन प्लस टेन ए का मतलब होता है sine A upon cos A, okay, और प्लस कॉट ए का मतलब होता है कितना cos A upon sine A, okay, sine A upon cos A, तो साइन ए कॉस ए ऊपर चला जाएगा और sine square A plus cos square कितना हो जाएगा वन आ जाएगा, तो इसका ऑप्शन नंबर होगा A, okay, sine A cos A ऊपर चला जाएगा और एक मिनट एक मिनट इसको पूरा सॉल्व करना चाहिए मेरे को, तो साइन ए कॉस ए देखिए यहाँ पे यहाँ पे कॉस ए है और साइन ए है, तो किस तरीके से सॉल्व होगा देखिए, ये हो जाएगा sine A into cos A, ठीक है, sine A into cos A plus sine square A plus cos square, ये भी हो जाएगा, और होल डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा, whole divided by sine A into cos of A, तो इसकी वैल्यू कितनी हो गई वन हो गई, ओके यस, तो ये आंसर नहीं होगा इसका, तो इसकी वैल्यू कितनी हो गई वन, तो one plus sine A into कितना हो गया कॉस ए और divide by sine A into cos of A, तो साइन ए कॉस ए से sine A cos A cancel हो जाएगा और वन के नीचे साइन ए कितना हो जाएगा कॉस ए के, और वन के नीचे कॉस ए कितना हो जाएगा सेक ए, तो इसका जो करेक्ट आंसर आपके सामने बन रहा है वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ओके, तो ध्यान रखिए इसको, सिंपल क्वेश्चन होते हैं, जल्दबाजी में कई बार गलत हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए आपके सामने, limit x tends to pi by two, यदि लिमिट आप पुट करते हैं तो कॉट पाई बाई टू कितना होता है जीरो और कॉस जीरो होता है, और तो ये आपका एल हॉस्पिटल से भी हल हो सकता है या आप इसको सब्सटीट्यूशन भी कर सकते हैं। तो आइए इसको, इसको मैंने यहाँ पर देखिए सब्सटीट्यूशन मेथड ये कह लीजिए इसको सॉल्व किया है। तो सबसे पहले मैंने इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर दिया, देखिए कॉट एक्स है ना, तो कॉट एक्स को मैंने cos x upon sine x की फॉर्म में लिख लिया, कॉस एक्स मैंने कॉमन ले लिया देखिए यहाँ पे, तो कॉट में से मैंने यहाँ पे मैंने कॉस कॉमन लिया, देखिए कितना बच जाएगा मेरे पास, okay, limit x tends to pi by two है और मैंने यहाँ पे क्या कॉमन लिया है, मैंने यहाँ पे मैंने यहाँ पे यदि सबसे पहले मैंने यहाँ पे कॉस कॉमन ले लिया, ओके, तो देखिए ये कैसे बनेगा हमारे पास, पहले इस चीज़ को समझो, यहाँ पर ये बनेगा अपने पास में, देखो कॉट एक्स कितना होता है cos x upon sine x होता है और माइनस का कितना होता है कॉस एक्स होता है, ओके, तो अगर आप कॉस कॉमन लेंगे तो वन माइनस साइन एक्स बनेगा और वन माइनस साइन एक्स के साथ नीचे भी एक साइन एक्स बनेगा, वो मैं लिखा भूल गया हूँ, तो यहाँ पे पे क्या आ जाएगा देखिए यहाँ पे भी आ जाएगा हमारे पास में एक साइन एक्स जरूर बनेगा यहाँ पे, है ना, तो I think यहाँ पे साइन एक्स बनना चाहिए।
कॉस एक्स अपॉन में यहाँ पे कॉस एक्स अपॉन में कितना हो जाएगा, साइन एक्स और कॉस एक्स तो कॉमन हो चुका है, तो वन माइनस कॉस एक्स, ये थोड़ा सा मिस्टेक कहीं पर हो रही है, एक मिनट रुक जाइए थोड़ा सा। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पे थोड़ी सी जो मिस्टेक थी उसको अपन ने इंप्रूव कर लिया है। आइए अब देखते हैं इसका सिस्टमेटिक सोल्यूशन क्या है। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन दिया है limit x tends to pi by two. Question मैं आपको पूरा दिखा देता हूँ। ये क्वेश्चन आपको दिया है limit x tends to pi by two, okay, cot x minus cos x upon x minus two x का whole cube. Zero by zero form तो बन रही है, बट यदि आप इसको एल हॉस्पिटल से जाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा बार लगाना पड़ेगा, तो आपको डिफरेंशिएशन में बहुत मेहनत हो जाएगी। तो I feel कि आपको इसको बेटर रहेगा कि आप इसको जो सिंपल मेथड होता है वैसे ही करें। तो आपके पास देखिए limit x tends to pi by two, तो आपने कॉट को किस में ब्रेक कर लिया, आपने कॉट को ब्रेक कर लिया कॉस में अपॉन साइन में, तो ये कॉस अपॉन साइन है। इसके बाद देखिए आपके पास ये जो, जो ऊपर की टर्म है वो कुछ ऐसी बनेगी, ऊपर आएगा कॉस एक्स और नीचे आएगा साइन एक्स और नीचे आएगा कितना कॉस एक्स। ओके, तो अगर आप यहाँ से कॉस एक्स कॉमन ले लेंगे तो कॉस एक्स कॉमन लेने के बाद देखिए कितना बचेगा, वन माइनस का साइन एक्स अपॉन की साइन एक्स। तो ये लिखा है अपने पास one minus sine x upon में साइन एक्स। तो अब मेरे को इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, अब मैं आगे सॉल्व करता हूँ, देखिए कैसे सॉल्व होगा ये। तो वन अपॉन एट, अब देखिए अगर आपके पास x tends to pi by two है तो x minus pi by two tends to कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। Okay, x minus pi by two tends to zero. और इसके साथ ही साथ मैं ये भी कहूँगा कि इसका यदि रेसिप्रोकल देखो तो pi by two minus x tends to ये भी क्या होगा, जीरो होगा। ओके, मतलब दोनों का डिफरेंस जीरो की ओर जा रहा है। तो देखिए कॉस एक्स को मैं लिख सकता हूँ sine pi by two minus x, और ये पावर थ्री है क्योंकि मैंने यहाँ से नीचे से एट कॉमन ले लिया है, मतलब अंदर से मैं टू कॉमन लूँगा तो बाहर कितना बन जाएगा, एट बन जाएगा। और pi by two minus x का क्या बन गया, होल क्यूब। ठीक है, अब देखिए यहाँ से एक ले लीजिए उठा करके, तो sine pi by two minus x upon pi by two minus x, और देखिए क्या बच गया अपने पास में, ये बच गया वन माइनस, देखिए यहाँ पे वन माइनस साइन है ना, साइन को क्या लिख सकते हो आप, cos pi by two minus x और pi by two minus x का होल स्क्वायर, और साइन एक्स ये वाला वैसे का वैसे ही लिख दिया मैंने। अब देखिए अपने पास में वन अपॉन एट बाहर आ चुका है, एट मैंने जो आया था ये बाहर ले लिया है। लिमिट अब x minus pi by two tends to zero, okay, ये देखिए तो यहाँ से साइन अपॉन साइन इसकी वैल्यू तो खैर वन हो चुकी है क्योंकि देखिए pi by two minus x tends to zero है, और यहाँ पर इसको ब्रेक कर दीजिए तो two one minus sine cos two one minus cos theta equal to two cos square theta, two sine square theta by two, तो टू हो गया sine square theta by two, तो pi by four minus x by two कर देंगे। ओके, अब यहाँ पर देखिए आपके पास में क्या है, यहाँ पे pi by two minus x है, बट आपको क्या बनाना है पाई बाई फोर, मतलब यहाँ से टू कॉमन लेंगे तो टू बाहर कॉमन लेंगे तो कितना बन के निकलेगा बाहर, फोर बन के निकलेगा बाहर। ओके, तो ऊपर two sine square pi by four minus x by two और नीचे pi by four minus x by two, two से आपने फोर को कैंसिल कर दिया, टू टाइम्स कैंसिल हो गया, तो कितना बच गया बाहर वन अपॉन एट तो बैठा ही हुआ है। ओके, और साइन एक्स की वैल्यू देखिए x tends to pi by two चल रहा था ना, तो एक्स की जगह आप क्या रखेंगे, पाई बाई टू रखेंगे, तो साइन पाई बाई टू भी कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा।
साइन पाई बाई टू कितना हो जाएगा वन, तो यहाँ पे साइन पाई बाई टू जो साइन एक्स है मैं इसको अब यहाँ पे लिख देता हूँ, this equal to sine pi by two जो कि वन हो गया। अब देखिए जो जो चीज़ें बच गई हैं उनको लिख दीजिए। तो आपके पास यहाँ से कितना बचा वन अपॉन एट और यहाँ से बच गया वन अपॉन टू, तो ऑल टोटल कितना हो जाएगा इसका आंसर, इसका आंसर होगा वन बाई सिक्सटीन। तो इस तरीके से क्वेश्चन भी हो गया, डन। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या रहा, the value of the function limit x tends to zero hundred x upon sine x का greatest integer plus ninety nine ninety nine sine x upon x की वैल्यू क्या होगी। देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि साइन एक्स अपॉन एक्स जो होता है, साइन एक्स जो होता है ना, वो ऑलवेज लेस देन क्या हुआ करता है, एक्स हुआ करता है। तो साइन एक्स अपॉन एक्स जो हुआ करता है that is always हो गया है ना, साइन एक्स जो होता है एक्स से कम हुआ करता है। तो साइन एक्स अपॉन एक्स की जो वैल्यू हुआ करती है देखिए वो कितनी आएगी, एक मिनट यहाँ पे लिखा हुआ है, हाँ ये देखिए इस तरीके से सॉल्व करना है। तो sine x always less than x, तो साइन एक्स अपॉन एक्स की वैल्यू हमेशा वन से कम होती है। इस तरीके से रेसिप्रोकल कर दोगे तो एक्स अपॉन साइन एक्स की वैल्यू क्या हुई, हमेशा वन से बड़ी होगी। तो अब यहाँ पे देखिए इसमें हंड्रेड का मल्टीप्लाई कर देंगे तो hundred sine x upon x की वैल्यू क्या होगी, हमेशा हंड्रेड से कम होगी। ओके, मतलब ये जो ग्रेटेस्ट इंटीजर है इसका पहला पार्ट, इसका पहला पार्ट जो आएगा ये देखिए हंड्रेड, सॉरी पहला पार्ट तो hundred x upon sine x है, तो hundred x upon sine x जो आएगा वो क्या होगा, सौ से बड़ा आएगा। क्यों आएगा, क्योंकि एक्स अपॉन साइन एक्स जो होता है ना वो क्या होता है, वन से बड़ा होता है। तो अगर आप हंड्रेड में मल्टीप्लाई कर दोगे तो hundred x upon sine x का जो ग्रेटेस्ट इंटीजर आएगा वो किससे बड़ा हो जाएगा, हंड्रेड से। ओके, तो अंदर की जो क्वांटिटी है ग्रेटेस्ट इंटीजर की वो किससे बड़ी हो जाएगी, हंड्रेड से। तो देखिए अंदर की क्वांटिटी हंड्रेड से ज़्यादा है। दूसरा वाला पार्ट क्या है, 99 साइन एक्स अपॉन एक्स। अभी मैंने आपको बताया कि साइन एक्स अपॉन एक्स की वैल्यू वन से कम होती है, तो अगर आप इसका 99 से मल्टीप्लाई कर देते हो तो 99 साइन एक्स अपॉन एक्स जो हो जाएगा 99 इंटू वन से कम, that is equal to 99 से कम। मतलब ये वाली जो चीज़ है, ये अंदर वाली चीज़ है क्या, 99 से कम, और ये जो बाहर की चीज़ है वो क्या है, 100 से ज़्यादा। ओके, और देखो अब लिमिट क्या लगी, limit x tends to zero लगी हुई है, limit x tends to zero लगी हुई है, मतलब हंड्रेड से तो ज़्यादा है, मगर एक्स का मान कहाँ की तरफ टेंड हो रहा है, जीरो की तरफ, मतलब जीरो से थोड़ा ज़्यादा ही होगा, है ना। एक्स का मान जीरो की तरफ टेंड हो रहा है, जीरो पहुंचा नहीं है। तो जब आप इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर निकालोगे तो हंड्रेड से ज़्यादा कहाँ पे टूटेगा, हंड्रेड पर ही टूटेगा। और ये कहाँ पर टूटेगा, ये नाइन्टी नाइन पे, नाइन्टी नाइन से कम है ना, तो नाइन्टी नाइन से थोड़ा भी कम होगा तो किस पे टूटेगा, नाइन्टी एट पे टूटेगा। ओके, 99 माइनस एच का ग्रेटेस्ट इंटीजर कहाँ पे टूटता है, 98 पे टूटेगा। तो करेक्ट आंसर इसका कितना आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा 198। ओके, 99 से कम हो रहा है तो 99 से कम अगर 98.9 भी है तो किस पे टूटेगा, 98 पे टूटेगा। तो इस तरीके से आंसर इसका कितना हो गया, 198। एक ज़बरदस्त क्वेश्चन, एक मज़ेदार क्वेश्चन, डन।
चलिए साथियों अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए यहाँ पर क्या लिमिट दी गई, लिमिट दी गई अपने पास टू से लेके four, integration of log x square log x square log of thirty six minus twelve x plus x square. इसको थोड़ा सा आपको सिस्टमेटिक करके लिखने की जरूरत है। देखिए ये कहीं ना कहीं आपके पास में क्या लिखा है, ये लिखा है log x square minus twelve x और प्लस कितना है थर्टी सिक्स है, मतलब ये लिखा है आपके पास log of x minus six का होल स्क्वायर। यदि ये बाहर आ जाएगा तो ये बन जाएगा two log x minus six, और यहाँ से भी क्या आ जाएगा, ये टू लॉग एक्स बन जाएगा। तो देखिए इस क्वेश्चन को सिंप्लीफाई करते हैं, कैसे होगा ये क्वेश्चन सॉल्व। देखिए हमने सबसे पहले इंटीग्रेशन को आई ले लिया and now this is equals to two से लेके फोर, ओके, दो से लेके चार तक ले लिया है, और two log x log x square को two log x plus two log x log of six minus x का होल स्क्वायर मैंने इसको बताया। तो टू टू कॉमन लेकर के कैंसिल कर दीजिए, तो आपके पास जो क्वेश्चन बन चुका है I is equal to कितना बन चुका है, दो से लेके चार, ओके, ऊपर है log x upon log of x plus log of six minus x. देखिए अब, अब आप एक काम करिए, देखिए इसकी प्रॉपर्टी, यदि इसको आप यदि सॉल्व करके देखें, है ना, कौन सी प्रॉपर्टी लगा के a plus b minus x वाली, तो आई जो अपने पास नया फंक्शन बनेगा वो कितना बनेगा, दो से लेकर के चार log of six minus x upon log of six minus x plus कितना हो जाएगा, लॉग ऑफ एक्स बन जाएगा, ठीक है ना। तो अब देखिए यहाँ पे बिल्कुल सेम डिनोमिनेटर आ रहा है, सेम न्यूमरेटर आ रहा है, ऐड करोगे तो न्यूमरेटर भी सेम बन जाएगा, तो इसमें प्रॉपर्टी लग जाएगी कौन सी वाली, जो शॉर्ट ट्रिक लगती है I is equal to b minus a upon two वाली। तो इसके लिए आंसर इसकी अपर लिमिट है four minus two upon two, that is equals to कितना हो जाएगा वन, इसका आंसर आ जाएगा। तो ये बहुत ईजी सा क्वेश्चन दिख रहा था, बहुत खतरनाक सा, ठीक है ना, इस तरीके से ये क्वेश्चन हो गया। अगला क्वेश्चन भाई बहुत मस्त है, बहुत ज़बरदस्त है, है ना। अगला जो क्वेश्चन है वो एक तरीके से ज्योमेट्री आपकी थोड़ी सी अच्छी आनी चाहिए। कह रहा है if the chord y equal to m x plus one of the circle x square plus y square plus one subtend an equal measure of forty five degree at the major segment of the circle. देखिए मतलब आपके पास कुल मिला के एक सर्कल है, यहाँ पर आपके पास में एक कॉर्ड है, और ये जो कॉर्ड है एक्स, इसका जो कॉर्ड है इसका सेंटर कितना होगा जीरो कॉमा जीरो, इसका जो सेंटर होगा जीरो कॉमा जीरो। अब ये जो कॉर्ड है, ये जो है कॉर्ड कितना एंगल बना रही है मेजर सेक्टर, तो ये बाहर वाला हुआ ना, इस मेजर सेक्टर पे मैं थोड़ा सा पेन चेंज कर लेता हूँ, डार्क कलर होना चाहिए तो अच्छा दिखेगा। तो ये देखिए यहाँ पर ये मेजर सेक्टर पे ये जो कॉर्ड है कितने एंगल बना रही है, ये एंगल बना रही है 45 डिग्री। तो आपको बताना है कि then value of the m, मतलब इसकी आपको स्लोप बतानी है, इसकी आपको क्या बतानी है, स्लोप बतानी है। अब चलिए थोड़ा सा देखिए आइडिया लगाइए, आपको पता है कि अगर ये 45 डिग्री होता है तो सेंटर पर बनाया गया एंगल कितना होता है, जस्ट डबल होता है तो कितना हो जाएगा, 90 हो जाएगा ना, है ना। अब इसके बाद चलिए इसको कंडीशन लगा के सॉल्व करते हैं। ये देखिए इसका डायग्राम है, यहाँ पे ये 90 डिग्री एंगल बना रहा है और ये सेंटर कितना है जीरो कॉमा जीरो। चलो भाई तो मैं इसमें आपको सॉल्व करने में मदद करता हूँ।
चलिए ऐसा कुछ है। देखिए तो यहाँ आपके पास में दो ट्रायंगल छोटे छोटे बन गए हैं। अब देखिए ध्यान से, ये एंगल कितना आपके पास में 90 डिग्री। ओके, मैं कलर थोड़ा चेंज कर लूँ जिससे आपको दिखाई दे, व्हाइट ले लेता हूँ मैं। देखिए ये एंगल आपके पास में कितना है, 90 डिग्री है। और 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 ये देखिए ये आपके पास में क्या है, ये तो रेडियस है, ठीक है ना, ये रेडियस है आपके पास में। और ये यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी है आपके पास में, एक्स है, जो कॉर्ड है, ओके, कॉर्ड आपने ले रखी है, कॉर्ड आपने कितनी ले रखी है, आपने x y equal to m x plus c है, सॉरी, तो यहाँ की लेंथ जो है, एक तरफ की लेंथ इसने एक्स मान ली अपन ने, कितनी मान ली है, एक्स मान ली है। अब देखिए ज़रा यहाँ पे क्या हो सकता है, इस चीज़ को समझिए। ये जो दोनों ट्रायंगल हैं ये क्या किसी तरीके से कॉन्ग्रुएंट हो सकते हैं, ये दोनों जो ट्रायंगल हैं ये क्या किसी तरीके से कॉन्ग्रुएंट हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं। देखिए मतलब सीन ये जो बन रहा है, देखिए अगर मैं इस कॉर्ड को देखूं तो सेंटर से देखिए ये भी रेडियस है और ये भी क्या है, रेडियस है। ये दोनों के लिए कॉमन परपेंडिकुलर है और परपेंडिकुलर जो होता है वो कॉर्ड को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है, बिल्कुल सही है। मतलब ये जो ट्रायंगल होगा इसके कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, तो ये एंगल जो होंगे, ये एंगल और ये एंगल आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। ओके, तो ये एंगल और ये एंगल आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। तो ये वाला एंगल कितने डिग्री हो जाएगा, 45 डिग्री, ठीक है। ये वाला एंगल कितने डिग्री हो जाएगा, 45 डिग्री हो जाएगा। और ये अपने पास में कितना है, 90 है, और अगर ये 45 है, ये 90 है, तो इसे भी कितना होना पड़ेगा, इसे होना पड़ेगा 45। अब चलिए इस कंसेप्ट का इस्तेमाल करके मैं क्या निकाल लेता हूँ, मैं आपकी लेंथ निकाल लेता हूँ परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस का यूज़ करके। ये लेंथ आपकी, ये जो परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर को एक्स मान लीजिए, ये जो परपेंडिकुलर है ये चीज़, इसको एक्स मान लीजिए, इससे फायदा होगा आपका। तो साइन 45 डिग्री, ये देखिए इस एंगल के लिए खेल रहा हूँ मैं, ये वाला एंगल जो दिख रहा है आपको, इस एंगल के लिए 45 डिग्री। तो sine 45 degree equal to perpendicular of hypotenuse, hypotenuse कितना 1 है, तो एक्स अपॉन वन, तो one by root two equal to x upon one, x की वैल्यू कितनी आ गई, वन बाई रूट टू, मतलब ये जो आपके पास में परपेंडिकुलर है ये कितना है, वन बाई रूट टू है। ओके, ये जो परपेंडिकुलर है वन बाई रूट टू है। अब चलिए इस कंसेप्ट का यूज़ करते हुए मैं निकालता हूँ डिस्टेंस। देखिए ये जो डिस्टेंस है ये कितनी है, वन बाई रूट टू है, और जो one by root two distance होगी वो ओरिजिन से लेंथ ऑफ परपेंडिकुलर के बराबर होगी। किस पे, इस कॉर्ड पे, ये जो कॉर्ड जा रही है इस पे लेंथ ऑफ परपेंडिकुलर के बराबर होगी। तो one by root two is equal to length of perpendicular from the origin, okay, on the line y equal to m x plus c. तो y equal to m x plus c, m x plus one को मैं कैसे लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ एम एक्स माइनस वाई और प्लस का वन इक्वल टू कितना, जीरो। तो चलिए जीरो जीरो से इस पर परपेंडिकुलर कर दी, zero into x minus zero plus one upon under root one plus m square है ना, इक्वल टू कितना हो जाएगा वन बाई रूट टू। दोनों तरफ का स्क्वायर कर दीजिए और क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, one plus m square equal to कितना हो जाएगा टू, तो m square equal to two minus one, तो एम इक्वल टू कितना हो जाएगा प्लस माइनस वन, मतलब एम की दो वैल्यू पॉसिबल है यहाँ पे, प्लस माइनस वन तो ऑप्शन में मैच नहीं कर रहा है, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे क्या होगा, none of this is the correct option. तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, मतलब देखा जाए तो टेंथ लेवल नहीं, टेंथ में तो नहीं आएगा एक्चुअली, स्ट्रेट लाइन का फॉर्मूला लगा हुआ है, तो एलेवन ट्वेल्थ लेवल में यानी कि PGT लेवल का एक बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है और इसमें कुछ खास डिफिकल्टी नहीं है, बट आपका ब्रेन इस्तेमाल हो रहा है। ओके, तो ऐसे क्वेश्चन मैं सपोर्ट करता हूँ और ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में स्पेशली डी ट्रिपल एस बी में ऐसे क्वेश्चन आते भी हैं दोस्तों। डन। चलिए देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। ओके, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, सिंपल है, सिंपल क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट हुआ करते हैं। डिफिकल्ट क्वेश्चन एग्जाम में आजकल कम आते हैं, मतलब ऐसे क्वेश्चन आते हैं जो थोड़ा सा आपकी दिमाग की समझ को देखें, इसलिए ये क्वेश्चन मुझे इंपॉर्टेंट लगा। In a triangle with side A B C कह रहा R one, R one, R two, R three, ये क्या होती है, एक्स रेडियस होती हैं। Okay, R one, R two, R three जो होती हैं, कह रहा R one greater than R two greater than R three, तो बताइए इनमें से कौन सा रिलेशन चारों में से सही आपको बताना है। ओके, आइए देखते हैं बहुत ही सिंपल क्वेश्चन कैसे करते हैं। हम लोग जानते हैं एक्स रेडियस का formula R one equal to delta upon S minus A, R two equal to delta upon S minus B and R three equal to delta upon S minus C. और क्या गिवन है, R one greater than R two greater than R three, तो मैंने लिख दिया delta upon S minus C greater than delta upon S minus B greater than delta upon S minus C. Delta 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 आप कैंसिल कर दीजिए, so one upon S minus C greater than one upon S minus B greater than one upon S minus C. Reciprocal कर दीजिए तो S minus A S minus B से छोटा और ये एस माइनस सी से छोटा, तो अगर माइनस साइन का मल्टीप्लाई कर देंगे तो A minus S greater than B minus S greater than C minus S, और आप एस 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 ऐड कर दीजिए तीनों में तो एस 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 कैंसिल हो जाएगा, आंसर आएगा A is greater than B is greater than C. Correct answer यही होगा, डन। ओके, तो आंसर में मैच कर लीजिए, A is greater than B is greater than C, correct option क्या होगा, ए होगा इसका correct option, A is greater than B is greater than C, so done. चलिए अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगले क्वेश्चन को मैं आपको एक बहुत ही जबरदस्त शॉर्ट ट्रिक से बताऊंगा। ओके, देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, the side of the triangle this this and this, तीन साइड आपको दी गई हैं। कह रहा है जहां एक्स और वाई की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है तो ट्रायंगल का आपको टाइप बताना है। ओके, देखिए इसको आप वैसे कोसाइन फार्मूला भी इस्तेमाल कर सकते हैं जैसा आपने बुक्स वगैरह में पढ़ा होगा, बट मेरे पास अब शॉर्ट ट्रिक है कि आप x की कोई भी वैल्यू रख दीजिए, x और y की वैल्यू रख दी आपने, तो x की सपोज वन और y की वैल्यू आपने टू रख दी है, तो देखिए आपके पास जो साइड्स के कॉम्बिनेशन बन गया, क्या बन गया, इलेवन टेन एंड फिफ्टीन। अब आप तीनों का स्क्वायर कर दीजिए, क्योंकि एक थ्योरम मेरे पास बढ़ने वाली है। तीनों का स्क्वायर कर दिया आपने, देखिए two twenty five, one twenty five, one twenty one and hundred आ गया है। अब देखिए जो टू ट्वेंटी फाइव है मतलब 15 का स्क्वायर जो है वो अदर दो साइड के स्क्वायर से बड़ा है। ओके, तो कुछ रूल आप याद कर लीजिए कि if A square greater than B square plus C square, तो ये कौन सा ट्रायंगल होगा, ऑब्ट्यूज होगा। If A square equal to B square plus C square, तो ये कौन सा होता है, राइट ट्रायंगल होता है। और if if A square less than B square plus C square होता है ट्रायंगल के अंदर, तो ये क्या होता है, एक्यूट हुआ करता है। ओके, तो यहाँ पर देखिए एक साइड का स्क्वायर बाकी के दो साइड के स्क्वायर से बड़ा है, तो ये कैसा ट्रायंगल होगा, इसका आंसर होगा correct, it is obtuse angle triangle. So this is done. Okay, चलिए आइए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में जो है मैं कहूँगा कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन की जिसको शानदार अप्रोच आती है वो ये क्वेश्चन चुटकी बजा के कर लेगा, बाकी जिसको अप्रोच नहीं आती थोड़ा सा परेशान हो जाएगा। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन का ये मस्त क्वेश्चन है, आइए देखते हैं। If alpha and beta are the roots of the quadratic equation C x square plus b x plus a. सबसे पहले इस इक्वेशन को देखते ही मन में लड्डू फूटा होगा बच्चों को देख करके कि ये C x square plus b x plus a है, ओके, इसके रूट्स आपके क्या दिए गए हैं, अल्फा कॉमा बीटा। तो यदि मैं कोफिशिएंट को रेसिप्रोकल कर दूंगा तो नया समीकरण मेरे पास क्या बन जाएगा, a x square plus b x plus c. इसके जो रूट्स निकलेंगे वो कितने निकलेंगे, वो वो निकलेंगे वन अपॉन अल्फा और वन अपॉन बीटा। अब क्या कह रहा है, यदि इसके रूट्स अल्फा बीटा हैं तो आपको निकालना है a times x plus one का square, b times x plus one और सी इक्वल टू जीरो के रूट्स निकालना है। आइए देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए देखिए आपके पास पता है आपको कि c x square plus b x plus a के रूट जो है आपके पास में कितने हैं, c x square plus b x plus a के रूट्स आपको दिए गए हैं कितने, अल्फा बीटा। तो आपके पास में अगर इसके रूट अल्फा बीटा हैं तो a x square plus b x plus c के रूट्स कितने होंगे, one upon alpha one upon beta. अब जो आपके पास अगली जो इक्वेशन दी गई है वो बिल्कुल a x square plus b x plus c की फॉर्मेट में है। बस आप एक काम करिए, स्मॉल एक्स प्लस वन को कैपिटल एक्स मान लीजिए, तो ये जो इक्वेशन बन जाएगी वो क्या बन जाएगी, a capital X square plus b capital X plus c capital only c equal to zero. Okay, तो ये देखिए अपने पास में कैपिटल एक्स बन चुकी है। ओके, अब इस तरीके से इस इक्वेशन के जो हमारे रूट्स है ना, इस इक्वेशन के अगर इसके कंपेरिजन में देखा जाए, ओके, तो क्योंकि a x square plus b x plus c के रूट्स कितने हैं, one upon alpha one upon beta, तो यहाँ भी a x square plus b x plus c के रूट्स कितने होंगे, वन अपॉन अल्फा और वन अपॉन बीटा। मतलब कि जो कैपिटल एक्स की वैल्यू है, कैपिटल एक्स की दो वैल्यूज होंगी, एक वन अपॉन अल्फा और वन अपॉन बीटा। और कैपिटल एक्स को हमने किससे रिप्लेस किया, यहाँ पे कैपिटल एक्स को रिप्लेस किया हमने स्मॉल एक्स प्लस वन से। So small x plus one equal to one upon alpha, so x equal to one upon alpha minus one, x equal to one minus alpha upon alpha हो गया, और x plus one equal to one upon beta, तो x equal to one minus beta upon beta, मतलब जो इसके रूट्स आएंगे वो कितने आएंगे, one minus alpha upon alpha और one minus beta upon beta. तो एक जबरदस्त अंडरस्टैंडिंग वाले क्वेश्चन है, one minus alpha upon alpha and one minus beta upon beta, so it is done. चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं जो कि इनफाइनाइट सीरीज से रिलेटेड है। Limit n tends to infinite one की पावर वन प्लस टू की पावर फोर प्लस थ्री की पावर फोर, तो क्यों ना इसको वन की पावर फोर कर लिया जाए, अपॉन में कितना है एन की power five, okay, minus one cube plus two cube plus three cube up to up to up to कितना है एन की पावर थ्री अपॉन एन की पावर फाइव। अब इसको हमें सॉल्व करना है, आइए देखते हैं इसको हम कैसे सॉल्व करते हैं। तो सीरीज मेरे पास ये है, अब आपको पता है देखिए पावर फोर के लिए तो कोई डायरेक्ट फार्मूला नहीं है, तो यदि मैं इसको डिस्ट्रीब्यूट कर दूं वन अपॉन एन करके, ओके, तो वन अपॉन एन को यदि मैं साइड करके डिस्ट्रीब्यूट कर दूं तो देखिए वन अपॉन एन और ये बन जाएगा वन अपॉन एन की power four plus two by n की whole power four plus three by n की होल पावर फोर, इस तरीके से इस, इस तरीके से ये बन जाएगा एन बाई एन की होल पावर फोर, जिसको मैं लिख सकता हूँ one upon n sigma, okay, देखिए one upon n sigma r by n की होल पावर फोर, और आर की वैल्यू कहाँ वन से लेके एन तक जा रही है। तो ये देखिए मैंने जो पहला टर्म है, जो पहली सीरीज़ है, मैंने इसको इस तरीके की सीरीज़ में लिख लिया। Limit n tends to infinity बिल्कुल चल रहा है, वन अपॉन एन कॉमन लेने के बाद सिग्मा वन अपॉन आर की वैल्यू वन से लेके एन और कितना हो जाएगा r by n whole to the power four, ठीक है ना, r by n whole to the power four minus limit n tends to infinity तो है ही है। अब देखिए नेचुरल नंबर का क्यूब कितना होता है, n into n plus one by two का whole square divide by n to the power five, ये हुआ करता है।
ओके, अब आप देखिए इसको सॉल्व करता हूँ। देखिए मैंने बताया one upon R by N को क्या ले लेते हैं, एक्स ले लेते हैं, ये एक्स की पावर फोर बन गया और वन अपॉन एन के प्लेस पे क्या आ जाता है, वन अपॉन एन के प्लेस पे डी एक्स आ जाता है। वन अपॉन एन के प्लेस पे आप डी एक्स रख दीजिए। अब लिमिट बनाई, देखिए आर की वैल्यू जब वन होगी तो one upon N, one upon N और एन कितना जा रहा है इन्फानाइट, तो वन अपॉन इन्फानाइट कितना हो जाएगा जीरो। और जब आर की वैल्यू एन हो जाएगी तो N upon N equal to कितना हो जाएगा वन। तो जो लिमिट चल रही है वो कितनी चल रही है, जीरो से लेके वन तक की लिमिट चल रही है, जीरो से लेके वन तक की लिमिट है और एक्स की पावर फोर, तो ये इसका कितना हो जाएगा, एक्स की पावर फाइव तक जाएगी। और ये जो है जीरो से लेके वन और यहाँ कितना हो गया one upon five, one upon five, तो वन अपॉन फाइव हो गया और ब्रैकेट में कितना हो गया one minus zero. Okay, one minus zero, तो करेक्ट आंसर इसका कितना हो जाएगा वन बाई फाइव। तो वन बाई फाइव जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और क्योंकि देखिए दूसरा जो पार्ट है, दूसरे पार्ट में आपके पास में कितना, अगर आप कॉमन भी ले लेंगे तो यहाँ से एन स्क्वायर आएगा, इधर से भी एन स्क्वायर आएगा, तो N square N square cancel होने के बाद भी चलिए देख लीजिए यहाँ से एन स्क्वायर आएगा और एन की पावर फाइव है, तो एन स्क्वायर से एन स्क्वायर सॉरी चार हो जाएगा ऊपर पावर, और नीचे कितनी रहेंगी पाँच पावर, तो एक पावर कैंसिल होने के बाद भी ये वन अपॉन एन छोड़ेगा, जिसको आप वन अपॉन इन्फिनिटी पुट करोगे तो कितना हो जाएगा जीरो। तो इसका आंसर कितना आ रहा है one upon five minus zero, तो करेक्ट आंसर जो इसका बनेगा वन अपॉन फाइव बनेगा। सो इजी क्वेश्चन डन। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन कह रहा है if alpha beta are the non zeros non zero roots of the equation a x square plus b x plus c, मतलब a x square plus b x plus c के जो रूट्स हैं वो कौन है, अल्फा बीटा है, and alpha square comma beta square the are the roots of the equation a x square a square x square plus b square x plus c square equal to zero. तो ए बी सी की वैल्यू क्या होगी, देखिए यहाँ पे इसको कैसे सॉल्व करते हैं। ये मेरे पास सबसे पहले पहला equation a x square plus b x plus c है, जिसके रूट्स क्या है अल्फा कॉमा बीटा, तो alpha plus beta equal to minus b upon a, alpha into beta equal to c upon a. And दूसरी इक्वेशन अपने पास में ये वाली है a square x square plus b x plus b square x plus c square equal to zero. इसके रूट्स क्या है, इसके रूट्स हैं alpha square plus beta square, तो इसकी भी दो इक्वेशन हमने बना ली। अब देखिए हमें क्या करना है, हमें ए बी और सी में रिलेशनशिप लानी है बस। तो यहाँ से मैं क्या करूँगा, यहाँ से मैं उठाऊंगा एक अपने मन से फार्मूला कि अल्फा प्लस बीटा का जो होल स्क्वायर होता है वो alpha square beta square plus alpha square plus beta square plus two alpha beta होता है। यहाँ पर मेरे पास अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू कितनी है, alpha plus beta minus b upon a, तो होल स्क्वायर कर दिया तो कितना आ गया b square upon a square equal to alpha square plus beta square कितना है minus b square upon a square plus two alpha into beta की वैल्यू कितनी मेरे पास सी अपॉन ए। ओके, अब चलिए इसको देखिए तो ये कितना हो जाएगा, देखिए बी स्क्वायर ए स्क्वायर यहाँ ऐड हो जाएगा तो कितना हो जाएगा two b square upon a square equal to two c by a. Okay, two से टू क्या करिए कैंसिल कर दीजिए, तो बी स्क्वायर इक्वल टू कितना हो गया है ए सी हो गया है। तो इस तरीके से ए बी सी जो होंगे वो किस में होंगे, जी पी में होंगे। ओके, तो यहाँ पे b square equal to a c आ गया है, मतलब ए बी सी किस में होंगे, जी पी में होंगे। सो it is done.
तो ए बी सी का आंसर कितना आएगा इसमें? करेक्ट आंसर है ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन जीपी। डन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन रिज्यूम करते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, if A comma B comma C are in A P and B minus A C minus B and A are in G P, तो ए बी सी का रेशियो आपसे पूछा है। तो सबसे पहले A comma B comma C are in A P है, ऐसा कोई भी क्वेश्चन देखा करिए तो आप एक काम करिए, ए को तो आप ए ले लीजिए, ओके, अगर ये जीपी में है तो ए इक्वल टू ए रहेगा, बी इक्वल टू क्या ले लीजिए ए प्लस डी, और सी इक्वल टू क्या ले लीजिए ए प्लस टू डी। ऐसा करेंगे तो ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल होता जाएगा, अदरवाइज आप बहुत परेशान कर हो जाएंगे। तो ये देखिए इसको ऐसा करा करिए, A equal to A, B equal to A plus D, C equal to कितना हो गया ए प्लस टू डी। अब बाकी की जो टर्म है वो किसमें, जीपी में है, ओके। तो देखिए कौन कौन जीपी में, B minus A, C minus B और ए। तो C minus B upon GP की प्रॉपर्टी लग गई यहाँ पे, है ना। तो जीपी की प्रॉपर्टी से अगला अपॉन पिछला, C minus B upon B minus A equal to A upon C minus B, ठीक है भाई। तो सी माइनस बी का whole square equal to A into B minus A. अब यहाँ से ए बी सी की वैल्यू आपको पता है, आप पुट कर दीजिए। तो ए बी सी की वैल्यू आपने पुट कर दी, यहाँ से देखिए सी माइनस बी की जगह सी की जगह क्या है A plus two D minus A plus D, तो ए से ए कैंसिल हो गया, कितना आ गया two D minus D, D का square equal to A D, okay. और यहाँ से डी का square equal to A D आ गया, डी कॉमन लेने के बाद D A minus D, D minus A equal to zero, तो डी इक्वल टू जीरो हो नहीं सकता है, डी इक्वल टू कितना ले लिया ए, तो अगर डी इक्वल टू ए है तो ए तो ए होगा ही, बी कितना हो जाएगा बी इक्वल टू अपने पास में ए प्लस डी और ए डी ए है तो ये कितना हो गया टू ए, और इसी तरीके से सी कितना है A plus three D, A plus two D sorry, तो ये कितना हो गया थ्री ए। तो इस तरीके से जो रेशियो निकलेगा वो टर्म्स का कितना निकलेगा one ratio two ratio three, because जो टर्म्स आ रहे हैं ए टू ए और थ्री ए आ रहे हैं, तो जो रेशियो आएगा आएगा one ratio two ratio three, so it is also done. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन रिज्यूम करते हैं। देखिए क्या कह रहा है, if A square plus B square A B plus B C और B square plus C square एक जेपी, तो ए बी सी पूछा गया। बहुत ही सिंपल कंसेप्ट है, अगर ये जीपी में है तो बीच वाले का स्क्वायर आजू बाजू वाले का मल्टीप्लाई होगा, so A B A A A B plus B C का होल स्क्वायर, क्योंकि बीच वाला टर्म है A B plus B C का होल स्क्वायर इक्वल टू इनका और इनका मल्टीप्लाई। चलिए देखिए मल्टीप्लाई करने के लिए इसको ओपन करना पड़ेगा, A square plus B square plus two A B से ये ओपन कर दिया, इनको मल्टीप्लाई किया तो ये भी ओपन हो गए हैं। अब देखिए जो कट सके तो काट दो, तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर कट रहा है, बी स्क्वायर सी स्क्वायर भी कट रहा है, ओके। क्या क्या बच गया आपके पास में, देखिए आपके पास में बचेगा two A B square C equal to A square C square plus B की पावर फोर बच रहा है आपके पास में। तो इसको आप लेफ्ट साइड राइट साइड ले आइए तो ये क्या बन जाएगा, देखिए A square C square minus two A B square C और प्लस बी स्क्वायर का होल स्क्वायर मैं बी की पावर फोर को लिख सकता हूँ। ध्यान से देखिए ये स्ट्रक्चर जो है A C minus B square का होल स्क्वायर है और A C minus B square का whole square equal to zero, मतलब अंदर की term A C minus B square equal to zero, this means A C equal to कितना हो गया बी स्क्वायर, या बी स्क्वायर इक्वल टू हो गया कितना A C. So A B C किस में होंगे, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में होंगे। So A B C in geometric progression, done.
ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन रिज्यूम करते हैं। देखिए क्या कह रहा क्वेश्चन, कह रहा है if if the sum of the series this, ये आपके पास एक सीरीज दी गई है, एन इक्वल टू कहाँ से स्टार्ट हो रही है, जीरो से लेके इन्फिनिटी तक, r to the power n है और इसका सम जो है आपको s दिया गया है, तो आपको कह रहा है सम है, then sum of the series, आपको r की पावर टू एन की सीरीज पूछ रहा है, मतलब ये यदि आपको s दिया गया है तो आपसे पूछ रहा है sigma n equal to zero से लेके इन्फिनिटी r की पावर टू एन तक का सम कितना होगा। चलिए ये बनाते हैं सीरीज। तो देखिए सबसे पहले आपको देखिए r की पावर n दी गई है, n equal to zero से, तो ये आपको प्लेन जीपी दे दी गई है, तो जीपी में one upon r r r up to infinity term, तो ये बनेगा s infinity equal to a upon one minus r, one upon one minus r, तो one minus r equal to one upon s हो गया। ओके, तो आर इक्वल टू कितना हो गया, one minus s one upon s, r equal to कितना हो जाएगा, r equal to one minus one upon s. ठीक है, इसको आप सॉल्व भी कर सकते हैं, तो one upon one minus s को क्या लिखूंगा मैं, r equal to s minus one upon s लिख सकता हूँ। अगला देखिए आर की पावर टू एन है, मतलब वन आर स्क्वायर आर की पावर फोर, तो इस तरीके से इनका इन्फिनाइट टर्म बनेगा one upon one minus r का स्क्वायर, तो one upon s minus one upon s का स्क्वायर। इसको सिंप्लीफाई कर लेता हूँ, देखिए सबसे ऊपर आ जाएगा एस स्क्वायर और नीचे कितना आ जाएगा s square minus s square और minus minus plus two s minus का वन, तो इसको सिंप्लीफाई करने पर मेरे पास आ रहा है s square upon two s minus one. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, बहुत ही simple question, good question, specially मैं कहूँगा यूपी टीजीटी PGT के लिहाज से ऐसे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। यूपी टीजीटी और PGT में जो होते हैं इस कंसेप्ट के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं। So it is done. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन रिज्यूम करते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन कह रहा है the value of the the value of the function cot seventy plus four cos seventy. इसके चार ऑप्शन दिए गए। देखिए ऐसे पर्टिकुलर क्वेश्चन में आपको थोड़ी सी मेहनत तो लगती है और ऐसे क्वेश्चन PGT में अक्सर पूछे जाते हैं, मतलब ट्रिग्नोमेट्री की हाई लेवल अप्रोच को ये क्वेश्चन देखते हैं। तो देखते हैं कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। देखिए आपको क्या दिया गया, cot seventy plus four cos seventy कैसे निकालना है। तो कॉट को सबसे पहले आपने कॉस अपॉन साइन की फॉर्म में लिख लिया और इसका यहाँ पे एलसीएम ले लिया। तो देखिए two into two cos seventy sine seventy, तो ये बन जाएगा कितना, two sine one forty upon sine seventy. अब देखिए टू साइन वन फोर्टी है, तो यहाँ पे देखिए cos seventy multiply by two sine forty कैसे लिख दिया मैंने, देखिए ये बन चुका है one eighty minus forty. Okay, तो sine one eighty minus forty जो होता है, sine one eighty minus forty that is equal to कितना होता है, साइन फोर्टी। तो साइन वन फोर्टी जो है वो किस में कन्वर्ट हो चुका है, साइन वन फोर्टी आ चुका है साइन फोर्टी में। ओके, अब देखिए क्या करेंगे, cos seventy plus two sine forty. अब यदि मैं इसको दो पार्ट में तोड़ दूं, कॉस सेवेंटी साइन फोर्टी को sine sine two sine forty को sine forty plus sine forty, तो देखिए यहाँ पे कॉस सेवेंटी को मैं क्या लिख सकता हूँ, कॉस सेवेंटी को मैं लिख सकता हूँ साइन ट्वेंटी। अब साइन ट्वेंटी मेरे पास जो है साइन ट्वेंटी साइन फोर्टी के साथ यदि मैं सम करता हूँ, देखो अल्टीमेटली मैं जाना कहाँ चाह रहा हूँ, अल्टीमेटली मेरे को इस साइन सेवेंटी को उड़ाना है, ख़त्म करना है। ओके, तो या तो मैं साइन सेवेंटी कर दूं, या तो मैं इसको क्या कर दूंगा, या तो मैं इसको कॉस कितना कर दूंगा, नब्बे माइनस सत्तर यानी कि कॉस ट्वेंटी डिग्री। ओके, तो मेरे को इसको हटाना ही है, तो मैं sine C plus sine D का फॉर्मूला लगाया, sine C plus sine D equal to two sine C plus D by two. Okay, और cos of C minus D by two, तो टू साइन थर्टी डिग्री और कॉस टेन हो गया तो यहाँ पे देखिए कितना आ जाएगा, प्लस में साइन फोर्टी है। ओके, अब देखिए यदि इसको मैं सॉल्व करता हूँ तो कितना आ जाएगा, देखिए टू साइन थर्टी डिग्री जो हो जाएगा, साइन थर्टी इक्वल टू कितना हो जाएगा वन बाई टू। तो साइन थर्टी से मैंने टू से टू कैंसिल कर दिया, मेरे पास कितना बच गया, कॉस टेन बच गया और साइन फोर्टी बच गया। कॉस टेन साइन फोर्टी को देखिए यहाँ मैं क्या लिख सकता हूँ, कॉस टेन को, कॉस टेन को मैं फिर से लिख सकता हूँ sine eighty. Okay, sine eighty और ये साइन फोर्टी है, फिर से मैंने फॉर्मूला लगा दिया sine C plus sine D that is equal to कितना हो जाएगा, देखिए two sine C plus sine D का मैंने फार्मूला लगाया two sine C plus D by two है ना, और sine C plus D by two cos of C minus D by two, तो sine C plus D by two आठ चार बारह, एक सौ बीस का आधा साठ, तो कितना हो गया टू साइन सिक्सटी अपॉन में कॉस ट्वेंटी। ओके, और कॉस ट्वेंटी से कॉस ट्वेंटी क्या हो गया, कैंसिल हो गया है, और टू इंटू कितना हो गया रूट थ्री बाई टू, तो टू से टू कैंसिल हो गया, तो इसका आंसर कितना आ गया है रूट थ्री। ओके, तो ऐसे क्वेश्चन जो है PGT में स्पेशली पूछे जाते हैं। So this is done. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन रिज्यूम करते हैं। देखिए ये जो क्वेश्चन है थोड़ा सा आपसे हार्ड वर्क मांगेगा। ओके, देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, cos x minus y upon cos x plus plus cos z plus t upon cos z minus two equal to zero है, तो आपसे tan x into tan y और tan z into tan t की वैल्यू पूछी गई है, ठीक है ना। मतलब ये बड़ा सा एक्सप्रेशन आपको दिया गया है, आपको और किसकी वैल्यू जानी है टेन से, मतलब कॉस से चल के आपको कहाँ जाना है टेन में। तो पहली नज़र में आपको, और देखिए सारी वैल्यू इसकी किसमें दी गई है, कॉन्स्टेंट में दी गई है। तो वैसे आप एक काम और कर सकते हैं कि आप यहाँ पर चारों जो हैं वैल्यूज़ ले सकते हैं, बट प्रॉब्लम हो जाएगी, आपको ऐसी वैल्यूज़ लेनी पड़ेगी जिसका सम क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो शॉर्ट ट्रिक की फॉर्म में देखा जाए तो यहाँ पर पहली नज़र में शॉर्ट ट्रिक लगाना बड़ा मुश्किल हो रहा है, क्योंकि हमको ऐसी वैल्यू सिलेक्ट करनी पड़ेगी जिसका सम कितना मिल जाए, जीरो। ओके, और ये थोड़ा सा एक मिनट यदि देखा जाए तो थोड़ी सी हो सकती क्या, नहीं नहीं नहीं, काफ़ी ज़्यादा लंबा पड़ जाएगा। तो एक काम करते हैं, इसके डायरेक्ट मेथड की ओर चलते हैं। देखिए कैसे करा मैंने इसको। तो cos x plus x minus y को मैंने फार्मूले से cos x into cos y plus sin x into sin y और cos x plus y equal to cos x plus y equal to cos x into cos y minus sin x into sin y. ये पहला पार्ट हो गया। दूसरा पार्ट भी इसी फार्मूले से मैंने तोड़ दिया, cos a plus B का फार्मूला ऊपर cos a into cos b minus sin into sin b और नीचे cos a minus B का फार्मूला मैंने लगा दिया। अब देखिए क्योंकि फॉर्मूले को पूरा टेन में कन्वर्ट करना है तो मैंने क्या किया, यहाँ पे मैंने cos x cos y का डिवाइड कर दिया, तो ये बन गया अपना टेन में स्ट्रक्चर और ये बन गया टेन में स्ट्रक्चर। देखिए ये कितना बन गया, अब मैंने इसका कर दिया क्रॉस मल्टीप्लाई, अब मैंने इसका सॉरी एलसीएम ले लिया, तो देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, one plus tan x into tan y multiply by one plus tan z into tan t और one minus tan x tan z into tan t multiply by one minus tan x into tan y equal to कितना हो गया जीरो। अब इसको मैंने ओपन कर दिया तो one into one plus tan z into tan t, okay, फिर कितना tan x into tan y और minus tan z minus tan x tan y tan z tan t, और फिर इसी को प्लस को ओपन करके वन इंटू वन वन हो गया minus minus tan x into tan y minus tan z into tan t and plus tan x tan y tan z tan t. तो देखिए टेन जेड टेन टी यहाँ से जो है ये प्लस में है, ये माइनस में कैंसिल हो गया, टेन एक्स टेन वाई ये भी कैंसिल हो गया, आपके पास में क्या बच गया, ये बच गया, ये बच गया। तो मैं इसको लिख सकता हूँ two tan x tan y tan z tan t equal to one plus one उधर जाके हो गया कितना, माइनस टू, तो टू से टू मैंने कैंसिल कर दिया। तो आंसर मेरे पास tan x tan y tan z tan t का पूछा गया था, जिसकी वैल्यू मेरे पास कितनी बच रही है, माइनस वन। मतलब ये क्वेश्चन देखने में शुरुआत में मुझे लग रहा था कि क्या होगा पता नहीं इसका, ओके, बट सॉल्व करते करते जो है अपने आप इसका आंसर आ गया। तो इस तरीके मैं कहता हूँ कि मैथ्स जो होती है ना वो अटेम्प्ट का विषय होती है कि मैथ्स में आप पहली शुरुआत आप करिए, जैसे ही आपने मैथ्स में शुरुआत कर दी ना तो मतलब 50% काम तो आपने शुरुआत कर लिया, पहला कदम मैथ्स में जो होता है वो 50% का होता है, बाकी अपने आप मैथ्स सॉल्व होती जाती है। कई बार आपको लगता है उत्तर नहीं आएगा और मैथ्स में अपने आप उत्तर चला आता है। Okay, so this is done. चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन को रिज्यूम करता हूँ। देखिए मैं आपको इस क्वेश्चन के बारे में ये कहूँगा कि इस क्वेश्चन में कभी भी आप ग्रेटर देन लेस देन देखा करो ना तो आपके मन में एक चीज़ आनी चाहिए, वो वाली property A M greater than G M वाली प्रॉपर्टी है ना। तो उससे क्या होता है, letter greater than less than वाले क्वेश्चन बहुत आसान से हो जाते हैं। देखिए क्या कह रहा है कि if A plus B plus C are acute positive angle such that A plus B plus C equal to pi. तो एक ज़बरदस्त ट्रिक लगा करती है, अगर A plus B plus C plus pi हुआ था तो tan A plus tan B plus tan C okay is equal to होता कितना, tan A into tan B into tan C, ये प्रॉपर्टी होती है। ओके, इसका यूज़ हम यहाँ पे कर सकते हैं। तो देखिए क्या कह रहा है कि and cot A plus cot B plus cot, sorry plus नहीं है, cot A into cot B into cot C equal to K है, तो आपको के की वैल्यू फाइंड करनी है। चलिए इस क्वेश्चन की शुरुआत करें। देखिए मैंने वही लाइन से शुरुआत हुई क्वेश्चन की कि A plus B plus C equal to pi है, इसका मतलब tan A plus tan B plus tan C equal to tan A into tan B into tan C हो गया। Given cot A into cot B into cot C equal to कितना दिया गया, के दिया गया आपके पास में, cot A into cot C equal to K. तो यहाँ से मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, one upon tan A one upon tan B one upon tan C equal to कितना हो गया, के। सो इस तरीके से tan A into tan B into tan C कितना आ गया, वन बाई के हो गया। ओके, अब अपन जानते हैं कि A M is always greater than कितना होता है, जी एम। तो tan A plus tan B plus tan C upon three, ये हो गया arithmetic mean is always greater than और equal to tan A into tan B into tan C की पावर कितना, वन बाई थ्री, जो कि ज्योमेट्रिक मीन होगा। देखिए tan A plus tan B plus tan C की वैल्यू जो होगी, यहाँ से आपने tan A plus tan B plus tan C, देखिए अभी आपने मैंने आपको बताया है कि tan A plus tan B plus tan C equal to कितना हो जाएगा, tan A into tan B into tan C. तो ये जो वैल्यू है tan A plus tan B into tan C, लिखने की जगह कम है, अगले पेज में लिख देता हूँ मैं। तो ये जो वैल्यू आपके पास में है tan A plus tan B into tan plus tan C, ये वैल्यू किसके इक्वल है, ये वैल्यू है tan A into tan B into tan C के, ठीक है ना, इसके इक्वल है tan A into tan B into tan C के इक्वल है ये वैल्यू। और इसकी वैल्यू आपने कितनी निकाल रखी है, इसकी वैल्यू आपने वन अपॉन के I think निकाल रखी है ना, tan A into tan B into tan C की वैल्यू कितनी, वन अपॉन के एग्जैक्टली। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, वन अपॉन थ्री के greater than one upon K to the power one by three. तो अब इसको मैं सॉल्व कर देता हूँ, तो वन अपॉन थ्री के greater than one upon K to the power one by three. चलिए इसको सॉल्व कर देता हूँ। सो वन अपॉन थ्री के ग्रेटर देन और equal to one upon K, आ, कितना है देखिए वन अपॉन के है, tan A into tan B into tan C की वैल्यू वन अपॉन के की पावर वन बाई थ्री, तो वन अपॉन के की पावर कितना वन बाई थ्री। अगर आप इसको पलट लेंगे तो थ्री के लेस देन और इक्वल टू कितना हो जाएगा के की पावर वन बाई थ्री, ठीक है ना, थ्री के लेस देन और इक्वल टू के की पावर वन बाई थ्री। तो के की पावर के, यहाँ पे यदि आप इसको लिख देंगे इस तरीके से के अपॉन के की power one by three, के अपॉन के की पावर वन बाई थ्री, ठीक है ना, के अपॉन के की power one by three is less than और इक्वल टू कितना हो गया थ्री हो गया, है ना, के अपॉन के की power one by three is less than और इक्वल टू थ्री, तो ये कितना हो गया के की power one minus one by three is less than और इक्वल टू थ्री, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा थ्री है ना, तो three minus one two by three, यानी के की power two by three is less than और इक्वल टू थ्री। ओके, तो देखते हैं इसका आंसर क्या कह रहा है। तो के की power two by three is less than और इक्वल टू, देखिए वन बाई थ्री यहाँ पे बन चुका है हमारे पास में। सॉल्व करके थोड़ा सा मैंने कहीं पर मिस्टेक कर दी है क्या, हाँ यस ये मिस्टेक हुई है। देखिए यहाँ से थ्री नीचे आएगा तो एक्चुअली ये वन बाई थ्री बन जाएगा ना, हाँ बिल्कुल सही है, वन बाई थ्री बन जाएगा। तो ये सब कुछ वन बाई थ्री में चलेगा, थोड़ी सी गलती हो गई मुझसे यहाँ पे, आप लोग चेक कर लीजिएगा। यहाँ मैंने सॉल्व कर रखा है, देखिए ये ऐसे सॉल्व किया मैंने। तो थ्री के is less than और इक्वल टू कितना है, के थ्री के is less than और इक्वल टू है के की पावर वन बाई थ्री, पलट दिया मैंने, थ्री के is less than, तो के की power two by three is less than और इक्वल टू थ्री। तो यहाँ पे आप पावर थ्री ले लीजिए, तो पावर थ्री लेने पे के का square is less than और equal to one upon twenty seven, then के is less than और equal to one by twenty root twenty seven, और वन बाई रूट ट्वेंटी सेवन कितना आएगा, थ्री रूट थ्री आएगा। सो के is less than और equal to three root three, so this is done. Okay, के is less than और इक्वल टू थ्री रूट थ्री। इस तरीके से इस क्वेश्चन को हम करेंगे, डन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन रिज्यूम करते हैं जो कि इंटीग्रल का है। ओके, इंडेफिनिट इंटीग्रल का एक क्वेश्चन आपके सामने दिया गया है। कह रहा है the integral sine two x bracket में one minus three by two cos x d x upon e की power sine square x plus cos cube x. देखिए ऐसे क्वेश्चन को कैसे किया जाए, ऐसे क्वेश्चन थोड़े से आपके प्रैक्टिस पर डिपेंड करते हैं, सीधी सीधी बात की जाए तो। सबसे पहले देखिए साइन टू एक्स का साइन स्क्वायर एक्स का जो डिफरेंशिएशन होगा वो कितना होगा, वो होगा टू साइन एक्स और साइन एक्स के बाद में कितना हो जाएगा कॉस एक्स, और जो कि होता है साइन टू एक्स। और साइन टू एक्स आपके पास में ऊपर बैठा हुआ है और वो भी इतने सारे फैक्टर के साथ, मल्टीप्लाई के साथ, है ना। तो आप क्या करिए, इस पूरे को टी ले लीजिए। मेरे ख्याल से इस पूरे को अगर आप टी ले लेंगे तो आपकी काम बन सकती है। चलिए तो इसको सॉल्व करता हूँ। देखिए कैसे किया आपने। तो आपने नीचे वाला जो टर्म है साइन स्क्वायर एक्स ई की power sine square x plus cos square x में, इसको sine square x plus cos square x को आप टी ले लीजिए, माफ़ कीजिएगा शायद मैंने ई ले लिया साथ में, नहीं नहीं ई साथ में मत लीजिएगा नहीं तो बात गड़बड़ हो जाएगी, ई तो नहीं है ना। ये जो है sine square x plus cos cube x आपने क्या करना, टी ले लेना है।
तो आपने इसको टी ले लिया, देखिए जैसे ही आपने टी लिया डिफरेंशिएट किया two sine x cos x बन गया और ये थ्री कॉस स्क्वायर एक्स और माइनस का साइन एक्स है। ओके, ये देखिए यहाँ पे लक्षण दिख रहे हैं इसके, तो यहाँ पे साइन टू एक्स हो गया और देखिए आपने अगर माइनस टू कॉमन ले लिया माइनस थ्री बाई टू, तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे two sine x cos x हमारे पास बच जाएगा। तो ये कितना हो गया minus three by two sine two x और साइन टू एक्स कॉमन लेने के बाद one minus three by two cos two x, देखिए one minus three by two cos x जो कि ऊपर बैठा हुआ है। ओके, तो साइन टू एक्स और one minus three three by two cos x क्या बन रहा है, डी एक्स मतलब डी टी बन रहा है। मतलब सीधी सीधी बात ये क्या था आपके पास में, नीचे वाला जो टी है ऊपर वाला कितना बन गया, डी टी बन गया। तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं इंटीग्रेट लिखो I is equal to ऊपर वाला तो पूरा डी टी बन गया और नीचे कितना है, नीचे है ई की पावर टी, ऊपर जा करके बन जाएगा ई की power minus t d t जो लिखा है यहाँ स्क्रीन पे। तो ई की power minus t d t का इंटीग्रेशन कितना होता है, माइनस ऑफ ई की पावर माइनस टी, तो आंसर कितना होगा माइनस और ई की पावर माइनस टी, टी कितना लिया था आपने sine square x plus cos square x plus c. तो इस तरीके से ये प्यारा सा क्वेश्चन है जिसको आप सॉल्व कर सकते हैं। ऐसे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं, लगते बहुत डिफिकल्ट हैं, बट छोटे छोटे हुआ करते हैं। कॉम्पिटेटिव एग्जाम में ज़्यादा बड़े क्वेश्चन नहीं आते हैं, याद रखिएगा। कॉम्पिटेटिव एग्जाम में बहुत छोटे क्वेश्चन आया करते हैं। ओके, बड़े क्वेश्चन देने का मतलब ही नहीं होता है क्योंकि वहाँ पर वो उनको तो क्वेश्चन सॉल्व कराना होता है ना, कोई पीएचडी नहीं लिखवानी होती आपसे, तो इसलिए इस तरीके का क्वेश्चन तैयार कीजिए। सो this is done. चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन रिज्यूम करते हैं। ऐसे क्वेश्चन आपको देख करके बहुत आप परेशान हो जाते हैं कि ऐसे क्वेश्चन में क्या होगा, हम क्या लें, ऐसे क्वेश्चन में क्या टी माने, क्या सपोज करें। तो देखिए ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए मैं एक आइडिया ही दे सकता हूँ, हालांकि हल हंड्रेड परसेंट प्रूफ बात मैं नहीं कह सकता हूँ कि वो सही है। देखिए x plus x की power two by three, question को मैं लिख देता हूँ इंटीग्रेशन फॉर्म में, x plus x की power two by three plus x की पावर वन बाई सिक्स है और नीचे कितना है x है और इंटू कितना है वन प्लस एक्स की पावर वन बाई थ्री है, ठीक है ना। तो ऐसे ही क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाए, सबसे पहले ऑप्शन में मैच करिए। देखिए इसमें भी टू बाई थ्री, इसमें भी टू बाई थ्री और tan inverse x one upon x की पावर सिक्स। तो ये थोड़ी सी यहाँ से आपको हिंट मिल गई है कि कहीं ना कहीं x की पावर वन बाई सिक्स का कमाल है। तो आप क्या करिए, x की पावर वन बाई सिक्स को आप t मान लीजिए। ओके, तो पूरे क्वेश्चन को x की पावर वन बाई सिक्स की फॉर्म में लिख दीजिए। X की पावर वन बाई सिक्स को आप कुछ मान लीजिए, देखिए u मान लिया जैसे यहाँ पर मैंने। तो क्या करेंगे ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए, x की पावर वन बाई सिक्स को आपने क्या मान लिया, u मान लिया। तो x equal to कितना हो गया, u, x, u की पावर सिक्स हो गया। पूरे क्वेश्चन को u की फॉर्म में ले जाइए, है ना, और x equal to कितना हो गया, u की पावर सिक्स। साथ ही साथ मुझे डिफरेंशिएट करना पड़ेगा ये x, ये x की पावर वन बाई सिक्स को। तो देखिए जब x equal to you की पावर सिक्स है तो d t d x by d u that is equal to six u की power five d u by d x. तो डी एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, सिक्स यू की पावर फाइव डी यू हो जाएगा। अब आइए क्वेश्चन को बनाइए। तो देखिए x equal to कितना हो जाएगा, u की पावर सिक्स हो जाएगा, एक्स की power two by three, x की पावर टू बाई थ्री, तो देखिए u की पावर सिक्स की पावर टू बाई थ्री, तो तीन से दो बार कट गया और दो और दो कितने हो गए, चार हो गए, तो u की पावर फोर और साथ में बैठा, बैठा है u, ठीक है ना।
नीचे कितना आ जाएगा, देखिए x की जगह u की पावर सिक्स आ जाएगा upon one plus u square आ जाएगा। और देखिए यहाँ पे कितना आ जाएगा डी एक्स की जगह, डी एक्स की जगह सिक्स यू की पावर फाइव, you की पावर फाइव से एक you cancel हो गया, तो नीचे कितना बच गया मेरे पास में सिक्स यू की पावर फाइव है, तो मेरे पास में नीचे कितना बच जाएगा, मेरे पास में एक यू नीचे बच जाएगा फिर भी। अब इस एक यू का मैं ऊपर डिवाइड दे सकता हूँ, तो यू की पावर फाइव प्लस यू का क्यूब प्लस कितना हो गया वन। ओके, अब देखिए पूरा का पूरा फंक्शन मेरे पास किसकी फॉर्म में आ चुका है, यू की फॉर्म में आ चुका है। अब देखिए मैं इसको डिस्ट्रीब्यूट कर देता हूँ, तो ये कितना हो जाएगा, यू की पावर थ्री कॉमन लेने के बाद यू की पावर टू प्लस वन हो जाएगा, जिसको मैं वन अपॉन you square से कैंसिल कर दूंगा और वन के साथ डिस्ट्रीब्यूट कर दिए तो one upon one plus u square, ये दोनों कैंसिल हो गए तो कितना बचा you cube बचा, you cube का सिक्स यू की power four upon four plus six tan inverse u, तो देखिए सिक्स से फोर से कट जाएगा, तीन से दो से तीन बार और दो से कितने बार दो बार, तो कितना यू की पावर फोर, you कितना आपके पास में देखिए यू है, यू कितना है, यू है एक्स की पावर वन बाई सिक्स है, है ना। तो एक्स की पावर वन बाई सिक्स की पावर अगर आप फोर करेंगे तो टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, तो कितना आएगा एक्स की power two by three plus six tan inverse x upon x की पावर वन बाई सिक्स प्लस कितना हो गया सिक्स। तो इस तरीके से ये भी जो क्वेश्चन होते हैं प्रैक्टिस टाइप के हुआ करते हैं, अगर आप इनकी बार बार प्रैक्टिस करते हैं तो थोड़ा सा एक्सपीरियंस आ जाता है। बाकी नया क्वेश्चन इंटीग्रेशन में कर पाना तो मतलब मैं कहूँगा बहुत ही कठिन बात होती है, बहुत ही मुश्किल बात होती है। ऐसे बहुत कम लोग शायद मेरी समझ में हैं जो इंटीग्रेशन के हर फॉर्मेट को पहचान लेते हैं, और वो लोग बहुत विरले हैं, बहुत कम हैं। डन। <clears throat> चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन रिज्यूम करते हैं। ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है मेरी समझ में। कह रहा the curve represented by imaginary of z square equal to k, okay, where k is a non zero real number. तो बताइए किसको रिप्रेजेंट करेगा इमेजिनरी जेड स्क्वायर। तो सबसे पहले जेड स्क्वायर बना लीजिए, z equal to x plus i y मान लीजिए, और जेड स्क्वायर आप करेंगे तो जेड स्क्वायर इक्वल टू कितना आ जाएगा, x square minus y square plus two i x y. तो iota into two x y इसका क्या बन जाएगा, इमेजिनरी पार्ट बन जाएगा। और क्या कह रहा क्वेश्चन में कि इमेजिनरी पार्ट जो है वो किसके इक्वल है, के के इक्वल है। तो इमेजिनरी पार्ट यानी कि two x y equal to k, तो x y equal to k by two, जहाँ पे के नॉन जीरो कॉन्स्टेंट है, तो x into y is equal to constant, okay, x into y is equal to constant. अगर आपके पास में x into y equal to constant आता है तो ये हाइपरबोला की स्ट्रक्चर हुआ करती है, ओके। और हाइपरबोला की एक विशेष कैटेगरी है rectangular hyperbola, so answer is equal to hyperbola. Done. देखिए हाइपरबोला बनाते समय एक चीज़ याद रखा करिए कि ये जो k होता है ये बदल नहीं सकता है, ओके। मतलब k की वैल्यू जो होती है फिक्स हुआ करती है, that is a non zero real number, okay. तो यहाँ पे k जो है फिक्स है, so that's why x into y is equal to कितना हो गया k। नहीं तो आप ये यहाँ पे ये सवाल कर सकते हैं कि देखिए सर अगर आप कह रहे हो कि x into y equal to k, x into y equals to k, तो y is equals to के बाई एक्स ऐसा कह के, नहीं नहीं खैर फिर भी आपके पास ये हर केस में हाइपरबोला ही बनेगा। ओके, ये हाइपरबोला ही बनेगा, नहीं नहीं इस पर कोई सवाल नहीं उठेगा, ये हाइपरबोला ही होगा। सो इट इज़ डन। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन रेज्यूम करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है the solution to the differential equation as cos x d y equal to y sine x minus y d x. तो सबसे पहले देखिए इसको वेरिएबल सेपरेबल बनाने की कोशिश करता हूँ, बीच में माइनस लगा हुआ है, वेरिएबल सेपरेबल नहीं बन पाएगा, होमोजीनियस के ये दिख नहीं रहा है डी बाई डी एक्स बनाने के बाद। और ये देखिए यहाँ पे वाई की पावर वन है और यहाँ पे वाई की पावर वन है, मतलब वाई की पावर टू है, मतलब ये जो है ये वाई स्क्वायर बन रहा, मतलब वाई में डिफरेंशियल इक्वेशन लीनियर नहीं बनेगा। ओके, और x का टर्म अवेलेबल मेरे पास नहीं है, तो x में भी लीनियर मेरे को कहीं पर दिखाई नहीं दे रहा, तो कैसे करूं मैं? तो अब मेरे को सबसे पहले मेरे पास एक ही चीज़ है मैं कि मैं डी बाई डी एक्स बना लूँ या d x by d y बना लूँ। तो मैंने देखिए क्या किया, cos x into d by d x equal to y sine x minus y square, और डी बाई डी एक्स को अकेले छोड़ दिया। डी बाई डी एक्स को अकेले छोड़ने के बाद देखिए यहाँ पे कॉस एक्स का डिवाइड कर दिया, तो y tan x minus y का y square sec square x. इसको देखते ही मेरे मन में आइडिया आया, यहाँ पे मुझे लगा कि अगर मैं y का डिवाइड कर देता हूँ इस तरफ वन अपॉन वाई स्क्वायर कर देता हूँ तो टेन एक्स अपॉन वाई और माइनस सेक एक्स हो जाएगा। अब देखिए अगर आप इसको इस, ये वन अपॉन वाई को अगर आप जेड ले लेते हैं, ओके, वन अपॉन वाई को आप जेड ले लेते हैं तो कितना हो जाएगा, minus one upon y square d by d x जो है d z by d x बन जाता है। ओके, मतलब अगर कभी भी आपको वन अपॉन वाई नीचे बैठा बन जाए और यहाँ पर वाई स्क्वायर लेना है तो मतलब हंड्रेड परसेंट आपको तब वन अपॉन वाई को जेड ही लेना पड़ेगा, तभी ये सॉल्व होगा डिफरेंशियल इक्वेशन। तो वन अपॉन वाई को आपने जेड ले लिया तो minus one upon y square d by d x equal to कितना होगा, d z by d x, तो ये माइनस इधर चला जाएगा, तो माइनस इधर से इसको हटा के माइनस यहाँ कर लीजिए, तो minus of d z by d x इस पूरे की जगह कितना आ गया, minus of d z by d x equal to one upon y की जगह कितना, जेड टेन एक्स और माइनस का कितना हो जाएगा सेक एक्स। अब देखिए ये आपके पास में डिफरेंशियल इक्वेशन है, वो भी कैसा लीनियर। अब इसको थोड़ा सिस्टमेटिक कर लीजिए, तो d z by d z d x plus z tan x equal to कितना आ जाएगा, यहाँ पे, यहाँ पे आ जाएगा, थोड़ा सा मैं भूल गया I think यहाँ पे ना, यहाँ पे सेक एक्स होना था क्योंकि माइनस सेक एक्स इधर आएगा तो प्लस वन नहीं आएगा, यहाँ पे सेक ऑफ एक्स आएगा, ठीक है, यस ये सेक एक्स आएगा। अब चलिए ई I F बनाता हूँ, इंटीग्रेटिंग फैक्टर इक्वल टू ई की power P D x, E की पावर मेरे पास देखिए पी कितना है, टेन एक्स है यहाँ पे, okay, P D x tan x का डी एक्स कर दिया मैंने, है ना, तो टेन एक्स का डी एक्स कितना हो गया, लॉग सेक एक्स, ई से लॉग कैंसिल हो गया, कितना आ गया सेक एक्स आ गया, तो इंटीग्रेटिंग को फैक्टर यहाँ पे आ चुका है मेरे पास सेक एक्स। अब चलिए देखते हैं इसका सोल्यूशन निकालते हैं, z into I F equal to की integration Q I F D x plus C, तो जेड इंटीग्रेटिंग फैक्टर आपके पास कितना आया, sec of x equals to integration sec x into A, और I F कितना है sec x d x plus c, तो ये कितना हो जाएगा मेरे पास integration of sec square x हो जाएगा, जिसको मैं सॉल्व करूंगा तो कितना आ जाएगा टेन एक्स प्लस सी, और यहाँ पे जेड इंटू टेन एक्स बैठा है। जेड की वैल्यू वापस पुट कर दी तो जेड की वैल्यू कितनी थी one upon y sec x equal to tan x plus c. अब मेरे को वाई चाहिए है तो इसके साथ में ले जाऊँ क्योंकि मेरे को ऑप्शन से मैच करना है। तो sec x equal to y into tan x plus c तो देखिए ऑप्शन नंबर आपका कौन सा आ गया है? बी आ चुका है। Sec x equal to y into tan x plus c तो इस तरीके के क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लीजिएगा क्योंकि ये ना लीनियर दिखते हैं, ना होमोजीनियस दिखते हैं, ना आपको वेरिएबल सेपरेबल दिखते हैं। बट इसमें ये है कि अगर वन अपॉन वाई दिख जाए और वन अपॉन वाई स्क्वायर आपको दिख जाए तो वन अपॉन वाई की टर्म को आप क्या ले लेना, जेड लेना और वन अपॉन वाई स्क्वायर कितना बन जाएगा आपका, वन अपॉन वाई स्क्वायर बन जाएगा d z by d x something इस तरीके का कुछ बन जाएगा, ठीक है ना। जैसे यहाँ पर बना देखिए यहाँ पे, तो one upon y square d by d x कितना बन गया था आपका, d z by d x बन गया था। सो डन, इस तरीके के क्वेश्चन ऐसे करेंगे। Okay, so this is done.